दूर किसी जंगल में कालू कौवा रहता था। कालू कौवा हर समय चुप चुप ही रहता था और अपने बीते हुए दिनों को याद करके वे काफ़ी ज़्यादा उदास होता था। कालू कौवा अपना बीता हुआ कल सोचता है। पहले कालू कौवे का अपना एक परिवार हुआ करता था। कालू कौवा बहुत खुशी खुशी अपना जीवन जी रहा था, परंतु रानी कौवी बहुत ही ज़्यादा घमंडी थी। वे किसी दूसरे पक्षी के बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी।
कालू जी, इस कबूतर के बच्चे से कह दें कि यहाँ से चले जाए, मुझे ये बिल्कुल भी नहीं पसंद। अरे क्या बात है रानी, अगर ये कबूतर का बच्चा हमारे राजू कौवे के साथ खेलने आता है तो इसमें क्या बुराई है? मुझे कबूतर बिल्कुल नहीं पसंद, क्योंकि उसने मेरे भाई से बहुत लड़ाई की थी और मुझे भी बहुत बुरा भला कहा था, इसीलिए अब मैं उसके बच्चे को अपने घर में कैसे रख लूं? अरे ए नन्हे कबूतर, चलो यहाँ से चले जाओ, भागो यहाँ से और दोबारा कभी मत आना घर में। कौवी आंटी, मैं तो यहाँ से नहीं जाऊंगा क्योंकि ये मेरे दोस्त का घर है।
रानी कौवी बहुत गुस्से वाली थी और वे गुस्से में नन्हे कबूतर को पकड़कर घोंसले से नीचे फेंक देती है। बेचारा नन्हा कबूतर तो बहुत छोटा था, जिस कारण उसकी उसी समय मौत हो जाती है।
अरे रानी सत्यानाश, ये क्या कर दिया तुमने, अब क्या होगा?
बस कुछ ही देर में सारे पक्षी कालू कौवे के घर के पास आते हैं।
उल्लू सैनिक, इस रानी कौवी ने मेरे मासूम बच्चे को मौत के घाट उतार दिया है, इसे पकड़ लो फौरन और इसे कड़ी से कड़ी सजा दो। रानी कौवी, तुम एक मासूम बच्चे के साथ ऐसा कैसे कर सकती हो? तुम्हें जरा सा भी रहम नहीं आया, तुम्हें तो इसकी सजा जरूर मिलनी चाहिए। अरे भाई पक्षियों, ये क्या कह रहे हो? मैं अपने परिवार के साथ बहुत खुश हूँ। अगर रानी कौवी को सजा मिल गई तो मैं और मेरा राजू कौवा क्या करेंगे फिर? कालू कौवी, तुम्हारी पत्नी ने एक पक्षी की जान ली है, तो इसे सजा तो मिलकर ही रहेगी।
फिर उल्लू सैनिक रानी कौवी को पकड़ कर ले जाता है और अब रानी कौवी को फांसी की सज़ा हो जाती है। राजू कौवा अपनी माँ की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाता और वे भी घोंसले से नीचे कूदकर अपनी जान दे देता है। बस तब से कालू कौवे की ज़िंदगी बिल्कुल ही उजड़ सी गई थी और वे अकेला रह गया था। बस कालू कौवा अपने बीते हुए कल के बारे में सोचता था और पक्षियों से बदला लेने की कोई ना कोई योजना बनाता था।
मैं उन सब पक्षियों की जिंदगी भी उजाड़ दूंगा जिस तरह मेरी जिंदगी उजड़ गई है। रानी कौवी को अगर ये पक्षी सजा न देते तो आज मेरा परिवार मेरे साथ होता।
बस फिर कालू कौवा सारे पक्षियों को जमा करता है।
क्या बात है कालू कौवे, आज तुम्हें हम सब पक्षियों की याद कैसे आ गई? वरना वैसे तो तुम हम पक्षियों से बात भी नहीं करते थे। हाँ मीनू चिड़िया, मुझे तुम सब पक्षियों को एक बहुत ही ज़रूरी बात बतानी है। हमारे जंगल में एक चील का बच्चा घुस आया है और वे पक्षियों के नन्हे नन्हे बच्चों को खा रहा है। मेरा तो परिवार नहीं रहा, परंतु मैं चाहता हूँ कि तुम सब अपने बच्चों को उस चील से बचा कर रखो। अरे बाप रे, वे दुष्ट चील का बच्चा कहाँ से घुस गया हमारे जंगल में? तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कालू कौवे कि तुमने हमें बता दिया। अब मैं अपने बच्चों को उस चील से बचा कर रखूंगी।
बस फिर कालू कौवा सब पक्षियों को चील से डरा देता है।
अब देखो, मैं इन सब पक्षियों के बच्चों को मार डालूंगा और ये सब पक्षी यही समझेंगे कि ये सब कुछ वे चील का बच्चा कर रहा है।
ये कहकर कालू कौवा वहां से चला जाता है।
कबूतर भाई, कबूतर भाई, चील बुलबुल के घर से उसका बच्चा उठा कर ले गई। क्या? अरे बाप रे, इसका मतलब बुलबुल बहन तो बहुत परेशान होंगी। मैं अभी जाता हूँ उनके पास।
ये कहकर कबूतर फौरन बुलबुल के पास जाता है और तभी कालू कौवा कबूतर के नन्हे बच्चे को अपने चाकू से मार डालता है और वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ कबूतर बुलबुल के पास आता है।
अरे बुलबुल बहन, क्या हो गया भाई? तुम्हारे बच्चे को चील कैसे ले गई? अरे नहीं तो कबूतर भाई, देखिए मेरा बच्चा तो ये रहा, शायद आपको कोई गलतफहमी हुई है।
बस तभी वहां पर कालू कौवा आता है और परेशान होने का नाटक करने लगता है।
अरे अरे कबूतर भाई, तुम्हारे जाते ही वहाँ पर चील आ गई और वे तुम्हारे मासूम बच्चे को भी मारकर खा गई। मैंने उस चील को बहुत रोका, परंतु मैं कुछ ना कर सका। हाय रे, ये क्या हो गया? पहले बच्चे को रानी कौवी ने मार दिया और अब दूसरे वाले को वे चील ने मार दिया। अब मैं तो दोबारा से अकेला रह गया।
अगले दिन कालू कौवा तोते के बच्चे को भी अपने चाकू से मार डालता है। बस तभी मीनू चिड़िया भी कालू कौवे को तोते के घर से निकलते हुए देख लेती है और कालू कौवे के पास भी चाकू भी होता है जिस पर तोते का खून लगा हुआ था। मीनू चिड़िया तो ये देखकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और छुपके से सब पक्षियों को अपने घर में जमा करती है।
पक्षियों, मुझे आप सबको एक बहुत ज़रूरी बात बतानी है। अब तक हमारे जंगल में चील कितने सारे पक्षियों को मार चुकी है, परंतु आज तक हमने तो किसी भी चील को अपने जंगल में नहीं देखा। हाँ मीनू चिड़िया, वे चील आखिर कैसी है जो हमारे बच्चों को मारकर चली जाती है और उनको खाती भी नहीं है। पक्षियों, आज मैंने तोते के घर से कालू कौवे को निकलते हुए देखा था। कालू कौवे के पंजों में एक बड़ा चाकू था जिस पर खून भी लगा हुआ था। क्या? अरे मीनू चिड़िया, मेरा बेटा तो आज ही मरा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि इन सब के पीछे उस कालू कौवे का हाथ हो। हाँ पक्षियों, मुझे भी ऐसा ही लगता है। मुझे तो लगता है कि कालू कौवा अपने परिवार को खोने का बदला ले रहा है हमसे, जबकि उसमें तो हमारी कोई गलती नहीं थी।
पक्षियों, मुझे पूरा यकीन है कि ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ कालू कौवा कर रहा है। मेरे पास एक बहुत बढ़िया उपाय है जिससे हम कालू कौवे को सजा दिला सकते हैं।
फिर मीनू चिड़िया सब पक्षियों को अपना उपाय बताती है। अगली सुबह हो जाती है।
चलो भाई, मैंने जंगल के सब पक्षियों के बच्चों को मार डाला है। अब बस मीनू चिड़िया के बच्चे बचे हैं। आज मैं जाकर मीनू चिड़िया के बच्चों को भी मार दूंगा और मेरा बदला पूरा हो जाएगा।
ये कहकर कालू कौवा मीनू चिड़िया के घर की तरफ चला जाता है। मीनू चिड़िया जानबूझकर अपने बच्चों को घर में अकेला छोड़कर वहां से चली जाती है कि तभी वहां पर कालू कौवा आता है।
चलो, इससे पहले कि मीनू चिड़िया आ जाए, मैं इन दोनों बच्चों को जल्दी से मार डालता हूँ।
कालू कौवा जैसे ही उन मासूम बच्चों पर वार करने जाता है कि वहां पर मीनू चिड़िया उल्लू सैनिक को लेकर आ जाती है।
अच्छा, इसका मतलब कालू कौवे ये सब कुछ तुम कर रहे थे और हम बिला वजह चील को ढूंढ रहे थे कि चील आखिर है कहाँ। उल्लू सैनिक, ये कालू कौवा बहुत ज्यादा जालिम है। इसने हमारे जंगल के सब पक्षियों के नन्हे पक्षियों को मार डाला है। अब तो इसे बहुत कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। हाँ हाँ मीनू चिड़िया, इसे भी इसकी पत्नी की तरफ फांसी दे दी जाएगी, क्योंकि खून का बदला खून होता है।
तभी वहां पर जंगल के सब पक्षी भी आ जाते हैं और कालू कौवे को बहुत ही गुस्से में देखने लगते हैं।
उल्लू सैनिक, आप जल्दी से कालू कौवे को पकड़ कर ले जाएं। ये पक्षी बहुत गुस्से में हैं। मुझे तो लगता है कि ये कालू कौवे को यहीं मार डालेंगे।
फिर उल्लू सैनिक कालू कौवे को पकड़ कर ले जाता है और अब इस तरह कालू कौवे को भी फांसी की सज़ा हो जाती है और कालू कौवा भी अपने अंजाम को पहुंच जाता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि गलत कामों का हमेशा गलत ही नतीजा निकलता है, इसीलिए हमेशा सबके साथ भला करो।
ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल के सभी पक्षी एक साथ बहुत ही ज़्यादा खुश रहते थे। उस जंगल में एक मीनू चिड़िया अपने पति मानो चिड़े के साथ रहती थी। जंगल के सभी पक्षी मीनू चिड़िया और मानो चिड़े को बहुत ज़्यादा मानते थे और जंगल का कोई भी मसला हो मानो चिड़े से ही सही करवाया करते थे। अभी उस जंगल में तेज़ तूफानी बारिश का मौसम आने वाला था। जंगल के सभी पक्षी हर साल मानो चिड़े को दाने देकर बारिश से बचने का हल पूछा करते थे। मीनू चिड़िया के बाजू वाले घर में एक कालू कौवा भी रहता था। वे कालू कौवा चाहता था कि जंगल के सभी पक्षी मानो चिड़े के बजाय उसे काम करवाने के दाने दें। वे कालू कौवा मानो चिड़े से बहुत ज़्यादा जलता था और वह हमेशा ही मानो चिड़े को गलत साबित करने की कोशिशें करता रहता था। फिर एक दिन की बात है, जंगल के सभी पक्षी एक साथ बैठे हुए बातें कर रहे होते हैं।
हाँ भाई मानो चिड़े, तुमने हर साल की तरह इस साल भी कुछ ना कुछ तो सोचा होगा इस बारिश से बचने के लिए।
हाँ भाई बताओ, इस साल तुमने कौन सा सस्ता काम किया है? पिछली बार भी।
जब हमने तुम्हें बारिशों के लिए दाने दिए थे तो भी तुमने जो बंदोबस्त किया था वो आखिर तक बिल्कुल बर्बाद हो गया था।
हाँ तो वो मुझे पता नहीं था कि इतनी तेज तूफानी बारिश आने वाली है, इसीलिए मैंने कुछ खास इंतज़ाम नहीं किया था पिछली बार।
इस साल भी तुम्हें कौन सा पता है मानो चिड़े? अरे भाई पक्षियों, मैं तो कहता हूँ इस साल हम इस मानो चिड़े को दाने नहीं देते हैं।
हाँ तो ठीक है फिर कालू कौवे, अगर तुम्हें मानो चिड़ा इतना ही बुरा लगता है तो फिर तुम ये सारी ज़िम्मेदारी ले लो, फिर हम देखते हैं कि आखिर तुम क्या करते हो।
हाँ ठीक है पक्षियों, फिर अब हम इस साल कालू कौवे को दाने दे देते हैं।
अब पक्षियों की ये बातें सुनकर कालू कौवा अपने मन ही मन सोचने लगता है।
अरे वाह वाह वाह, मीनू चिड़िया ने तो मेरे मन की बात कर दी। मैं यही तो चाहता था कि सारी ज़िम्मेदारी और सारे दाने मुझे मिल जाएँ।
फिर अब सभी पक्षी कालू कौवे को दाने दे देते हैं। अब वे कालू कौवा दाने लेकर अपने घर पर आ जाता है। अब वे कालू कौवा अपने घर पर बैठा काफी देर से कुछ सोच रहा होता है।
अरे अब तो मेरे पास बहुत ज्यादा दाने आ गए हैं। इस बार बस मैं हल्का सा कोई टेंट लगा दूँगा और बारिश में सभी पक्षियों को उस टेंट के अंदर भेज दूँगा। बाकी जो भी दाने बचेंगे मेरे पास उससे मैं अपना घर काफी ज्यादा बड़ा बना लूँगा।
दूसरी तरफ मानो चिड़ा मीनू चिड़िया को बोल रहा होता है।
अरे भाई मीनू चिड़िया, हमने गुस्से में आकर उस कालू कौवे को सारी ज़िम्मेदारी दे तो दी है, पर मुझे पता है वे कालू कौवा बहुत ज़्यादा लालची है, वो किसी भी पक्षी के लिए कोई भी काम नहीं करेगा। हाँ मीनू चिड़े, ये तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, अब हमें खुद से ही पक्षियों के लिए कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा। हाँ मीनू चिड़िया, तुम देखो बिल्कुल भी परेशान नहीं हो, मैंने तो पहले से ही सभी पक्षियों के लिए इस बार सोच कर रखा हुआ है। वो जो हमारे जंगल के पीछे काफी ज्यादा खाली जगह पड़ी हुई है, वहाँ पर मैं कल ही जाकर सभी पक्षियों के लिए काफी सारे बड़े-बड़े गन्नों के घर बना दूंगा, तभी वे पक्षी उन घरों में आराम से रह सकेंगे। हाँ लेकिन मीनू चिड़िया, हम ये बात अभी जंगल के किसी भी पक्षी को नहीं बताएंगे। जब कालू कौवे का सच सभी पक्षियों के सामने आएगा तभी हम सभी पक्षियों को ये सारी बात बताएंगे।
फिर अब अगले दिन सुबह होते ही मानो चिड़ा जंगल के पीछे वाले हिस्से में आकर घर बनवाने शुरू कर देता है और दूसरी तरफ वे कालू कौवा जंगल के सभी पक्षियों के घरों के ऊपर टेंट लगा रहा होता है।
अरे क्या इससे बारिश रुक जाएगी कालू कौवे? ये टेंट मजबूत तो है ना?
हाँ हाँ भाई कबूतर, ये टेंट तो बहुत ही ज्यादा मजबूत है क्योंकि मैंने ये बहुत ही ज्यादा महंगा खरीदा है।
फिर अब पूरा दिन होने तक कालू कौवा सभी पक्षियों के घरों पर टेंट लगा चुका होता है और दूसरी तरफ मानो चिड़े ने भी सभी पक्षियों के लिए काफ़ी ज़्यादा घर बनवा लिए होते हैं। अब सारा काम करने के बाद मानो चिड़ा अपने घर पर आकर सो जाता है।
फिर अगले दिन सुबह जब सभी पक्षी उठते हैं तो वे देखते हैं कि जंगल में तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ तूफ़ानी बारिश हो रही होती है। आधे दिन तक तो जंगल के सभी पक्षी अपने अपने घरों में आराम से रह रहे होते हैं।
अब देखते हैं मीनू चिड़िया, ये कालू कौवे के लगाए हुए सस्ते टेंट कब तक इन घरों पर टिके रहते हैं।
फिर अब ऐसे ही जंगल में शाम होने तक बारिश काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और तो और उसके साथ तूफान भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके कारण अब सभी पक्षियों के घरों के टेंट टूट जाते हैं और सभी पक्षियों के घरों में पानी भरने लग जाता है। अब सभी पक्षी घरों में पानी भरने की वजह से जंगल में एक जगह पर जमा हो जाते हैं।
अरे भाई कालू कौवे, तुमने तो कहा था कि ये टेंट बहुत ही ज्यादा मजबूत है, इन्हें कुछ भी नहीं होगा।
हाँ कालू कौवे, तुमने कहा था कि कितना भी तेज तूफान आ जाए ये टेंट बिल्कुल भी अपनी जगह से नहीं हिलेंगे।
हाँ जरूर कालू कौवे, तुमने हमारा ये सारा काम बहुत ही ज्यादा सस्ते में किया होगा।
अरे भाई मुझे क्या पता था कि ये सब हो जाएगा, आप सब लोग तो मुझे ही बोले जा रहे हो। हाँ हाँ भाई, मैंने ही ये सारा काम सस्ता सा किया है। अब आप लोग बताइए क्या करेंगे आखिरकार आप लोग ऐसा?
अरे पक्षियों, अभी आप लोग बिल्कुल भी परेशान नहीं हो। मुझे तो पहले से ही पता था कि इस बार ऐसा ही कुछ होने वाला है, इसीलिए मैं इस बार भी अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटा था। मैंने पहले से ही इस बार भी बारिश में आप सबके लिए तैयारी कर रखी है। मैंने जंगल के पीछे वाले हिस्से में आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छे गन्नों के घर बना दिए हैं। और हाँ कालू कौवे, अब तुम्हारी सजा यही है, तुम इस तूफान में यहाँ पर ऐसे ही रहोगे, कोई भी पक्षी तुम्हें अपने घर में नहीं रखेगा जब तक बारिश खत्म नहीं होती। अब तुम यहीं पर ही रहो।
हाँ कालू कौवे, यही तुम्हारी सजा है, बड़े आए थे तुम जिम्मेदारी लेने के लिए।
अरे भाई तुम दोनों का बहुत ज्यादा शुक्रिया जो तुम दोनों ने अपनी जिम्मेदारी नहीं छोड़ी और हम सभी पक्षियों के लिए घर बना दिया। अरे भाई पक्षियों, ये तो मेरा फर्ज था। चलो अब बारिश बहुत ज्यादा हो रही है पक्षियों, हम सब अपने अपने घरों में चलकर बारिश के मजे करते हैं और इस कालू कौवे को यहीं पर ही इसकी सजा काटने देते हैं।
बस फिर क्या था, अब सभी पक्षी मानो चिड़े के बनाए हुए घरों में रहने के लिए चले जाते हैं और आराम से घरों में रहने लगते हैं। और दूसरी तरफ वे कालू कौवा वहीं जंगल में बारिश में बैठा अपनी सज़ा काट रहा होता है। इसीलिए तो कहते हैं हमें अपनी जिम्मेदारी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से निभानी चाहिए, जैसे कि मानो चिड़े ने निभाई। ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। इस जंगल में मीनू चिड़िया अपने पति मानो चिड़े और अपनी सास के साथ रहती थी। मीनू चिड़िया ने अपने घर में अभी कुछ दिनों पहले ही एक अंडा दिया था। बस कुछ ही दिनों में उस अंडे से बच्चा निकलने ही वाला था।
मीनू चिड़िया, मुझे तो बहुत ज्यादा इंतजार है, बस जल्दी से तुम्हारे इस अंडे में से बच्चा निकल जाए।
हाँ भाई, मैं तो चिड़े की खुशी में पूरे ही जंगल के पक्षियों को दावत दूंगी, लेकिन अगर इस अंडे में से चिड़िया निकल गई और चिड़ा नहीं निकला तो क्या फिर भी आप लोग इतना ही खुश होंगे?
अरे तुम तो चुप ही रहो, जब भी बोलती हो बस कड़वा ही बोलती हो, मत बोला करो तुम ये सब बातें। हाँ मीनू चिड़िया, तुम हमेशा उल्टी ही बातें करती हो, नहीं किया करो तुम ऐसी बातें।
फिर अब मीनू चिड़िया चुप हो जाती है। अब जंगल में रात हो जाती है और वे लोग अपने घर में सो जाते हैं। अब अगले दिन सुबह जब वे लोग उठते हैं तो वे लोग देखते हैं कि मीनू चिड़िया का अंडा टूट चुका होता है और उसमें से एक चिड़िया निकल गई होती है।
लो भाई, जब भी बोलती थी मैं तुम्हें कुछ अच्छा बोल लिया करो, देखो अब निकल गई ना अंडे में से चिड़िया। हाँ माँ जी बिल्कुल सही कह रही हैं, तुम गलत बात करती हो, इसी वजह से ऐसा हुआ है। अब हमें अगले अंडे का इंतजार करना पड़ेगा।
अब इतने में उनके घर पर कालू कौवा आ जाता है।
अरे वाह भाई वाह, मैं तो सच में आप लोगों के घर पर खुशी के वक्त आया हूँ।
अरे भाई किस बात की खुशी कालू कौवे, तुम्हें ही हो रही होगी खुशी, मुझे तो कोई भी खुशी नहीं है इसकी। हाँ भाई, मानो चिड़ा बिल्कुल सही कह रहा है, अगर चिड़ा निकलता तो कोई खुशी भी होती हमें, तो इस चिड़िया की भला हम क्या खुशी मनाएं।
तो फिर क्या मतलब, तुम हम सब पक्षियों को दावत नहीं दोगे?
नहीं नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं, मैं तो कोई भी दावत नहीं दूंगा इसके लिए।
अब ऐसा कहकर मीनू चिड़िया की सास और मानो चिड़ा घर से बाहर निकल जाते हैं।
अरे भाई मीनू चिड़िया, अब तुम मुझे बताओ, आखिर तुम इस चिड़िया का क्या नाम रखने वाली हो?
कालू कौवे, इस चिड़िया का नाम मैंने कोमल चिड़िया रख दिया है अभी से ही।
बस फिर ऐसे ही कालू कौवा भी वहां से चला जाता है। कुछ दिन गुजरने के बाद कोमल चिड़िया भी बड़ी हो रही होती है और अब मीनू चिड़िया ने अपने घर में एक और अंडा भी दिया होता है। मानो चिड़ा और मीनू चिड़िया की सास तो बस उस अंडे के टूटने का ही इंतजार कर रहे होते थे।
अरे माँ, क्या इस अंडे से मेरी बहन निकलने वाली है? नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है इस बार। इस बार तुम्हारा भाई निकलेगा इस अंडे से बेटा। और हाँ देखना, इस बार तो मैं सभी पक्षियों को दावत भी देकर ही रहूंगा।
सभी की खुशी देखकर मीनू चिड़िया अपने मन ही मन सोच रही होती है,
जब कोमल चिड़िया हुई थी जब तो इन लोगों ने कोई भी दावत नहीं दी किसी पक्षियों को, और अभी देखो कैसे खुश होकर दावत देने की बातें कर रहे हैं।
फिर अब ऐसे ही जंगल में रात हो जाती है और वे लोग अपने घर में सो जाते हैं। फिर अगले दिन मीनू चिड़िया का दूसरा अंडा टूट जाता है और इस बार उस अंडे में से एक चिड़ा निकलता है।
अरे वाह भाई वाह, आज तो सच में मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ और मैंने इसका नाम सोनू चिड़ा रखा है। मैंने ये नाम बहुत पहले से ही सोच रखा था। चलो भाई मानो चिड़े, आज तो हमें सारे ही जंगल के पक्षियों को दावत देनी है अब।
बस फिर आज रात होते ही मानो चिड़ा जंगल के सभी पक्षियों को सोनू चिड़े की खुशी में दावत देता है।
वाह भाई वाह पक्षियों, आज तो लगता है मानो चिड़े ने दिल खोलकर खूब ज़्यादा दाने खर्च किए हैं इस दावत पर।
हाँ भाई, क्योंकि मानो चिड़े को तो सोनू चिड़े के आने की बहुत ज़्यादा ही खुशी है।
हाँ हाँ, जब तो उस मानो चिड़े ने हम सभी पक्षियों को इतनी बड़ी दावत दी है इस बार।
फिर अब दावत ख़त्म होने के बाद सभी पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं। कुछ दिन गुजरने के बाद सोनू चिड़ा भी बड़ा हो जाता है। मानो चिड़ा अब कोमल चिड़िया और सोनू चिड़े को एक ही स्कूल में लगा देता है, लेकिन सोनू चिड़ा पढ़ाई में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता और वह कोमल चिड़िया पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। फिर एक दिन की बात है, कोमल चिड़िया अपने स्कूल के काम के लिए मानो चिड़े से कुछ दाने मांगती है।
पिताजी, मुझे आपसे कुछ दाने चाहिए थे, वो मुझे स्कूल के लिए कुछ सामान लाना है।
तुम्हें पता नहीं है कि कितनी महंगाई हो गई है जो तुम आकर मेरे पास ऐसे दाने मांगे जा रही हो।
मेरे पिताजी, पर मुझे स्कूल के काम के लिए कुछ सामान लाना है।
फिर अब इतने में वहाँ पर सोनू चिड़ा भी आ जाता है।
अरे पिताजी, आज मेरे दोस्त का जन्मदिन है, इसीलिए मुझे आपसे कुछ दाने चाहिए थे। हाँ हाँ, ये लो बेटा दाने, ये सब कुछ तुम्हारा ही तो है मेरे पास।
वाह भाई मानो चिड़े, कोमल चिड़िया के पास तो तुम्हारे पास दाने नहीं थे, वो बेचारी कब से तुमसे दाने मांग रही थी।
हाँ तो ये मेरा एक ही तो बेटा है और मैं उसकी भी ख्वाहिशें पूरी नहीं करूँ क्या?
मानो चिड़े, अब बहुत हो गया है, अगर तुम ऐसे ही बेटा और बेटी का फर्क करते रहोगे तो मैं कोमल चिड़िया को लेकर इस घर से अलग हो जाऊंगी।
हाँ हाँ, तो आज ही चली जाओ ना ये घर छोड़कर, मैं भी देखता हूँ ये कोमल चिड़िया आखिर तुम्हारे लिए क्या कर सकती है।
ठीक है फिर मानो चिड़े, अब बस बहुत हुआ, मैं आज ही कोमल चिड़िया को लेकर इस घर से जा रही हूँ।
बस फिर अब मीनू चिड़िया कोमल चिड़िया को उस घर से लेकर अपने एक दूसरे घर में चली जाती है। फिर अब कुछ दिन गुजरने के बाद कोमल चिड़िया और सोनू चिड़ा काफ़ी ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। सोनू चिड़ा तो अपने घर में अपने पिताजी और मीनू चिड़िया की सास की बिल्कुल भी इज्जत नहीं करता था। एक रात मानो चिड़ा शराब पीकर अपने घर पर आ जाता है।
बेटा, तुमने शराब पी है, ये तो बहुत गलत चीज है, तुम ये शराब क्यों पी रहे हो? नहीं नहीं पिताजी, सभी पीते हैं इसे और इसे पीने में तो बहुत ज्यादा मजा आता है।
तुम बहुत गलत कर रहे हो अपने पिता के साथ और ना ही कोई जिम्मेदारी संभाल रहे हो।
अरे आप हमारे बीच बिल्कुल भी मत बोला करें, और मैं ये घर अब बेचने वाला हूँ क्योंकि मुझे कुछ दानों की जरूरत है। अरे बेटा, अगर तुम ये घर बेच दोगे तो फिर हम लोग भला कहाँ पर रहेंगे? फिर हम लोग किराए पर रहेंगे, क्योंकि मुझे दानों की जरूरत है, इसीलिए मैं ये घर बेच रहा हूँ।
फिर अब अगले दिन वे सोनू चिड़ा उस घर को बेच देता है और मीनू चिड़िया की सास और मानो चिड़े को जंगल में ही एक जगह पर छोड़ के चला जाता है। अब थोड़ी ही देर में मीनू चिड़िया की सास और मानो चिड़े के पास मीनू चिड़िया और कोमल चिड़िया आ जाते हैं।
अरे बेटा कोमल चिड़िया, तुम मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है। मेरे बेटे सोनू चिड़े ने तो मुझे छोड़ दिया है, अब मैं बिल्कुल अकेला हूँ। हमने तुम दोनों में फर्क किया और तुम्हें अपने घर से बाहर निकाल दिया है, लेकिन आज देखो उस सोनू चिड़े ने हमें ही हमारे घर से बाहर निकाल दिया। पिताजी, आप बिल्कुल भी परेशान नहीं हो, मैं एक बहुत ही अच्छी जगह पर काम करती हूँ जंगल में, और मेरी माँ का बहुत बड़ा घर है इस जंगल में, आप लोग भी हमारे साथ चले वहाँ पर। जी माँ जी, बिल्कुल सही कह रही है ये, आप लोग भी हमारे साथ चले हमारे घर पर।
बस फिर वे चारों अब मीनू चिड़िया की नए और बड़े से घर में आ जाते हैं और अब वे चारों खुशी खुशी एक साथ रहने लगते हैं।